समाचार नी शर्वातमा आजे वात भारत नी करीशूं। आज काल मा चेपी दर्दियोंनी संख्याने मामले आपने चीन मा नोंधायला दर्दियोंनी संख्याने पन पार करी जेशूं। बीजा बार दिवस लागी गया और हवे केस नी संख्याने चारीस हजार थी साहींट हजार थवा मां मात्र छो दिवस लागया हता। चिल्ला पांच दिवस थी स्थिती एचे के सतत वीस हजार थी वधू केस नोंधाता रहा चेंशूं। प्रमितोनी संख्या साहींट हजार थी वधी ने ऐसी हजार ने पार थेगे। भारत मां लगातार पांच मां दिवसे 3,500 करता वधार पॉजिटीव केस सामे आवया चें। हवे आजे नाणा मंत्री निर्मला सीता रमने क्रुशी सीचाई पशुपालन और मत्स्योध्योग मामले विविज्जाहरा दो करी। जमाते हमने एक लाग करोडनों फंड क्रुशी इंफ्रस्ट्रक्चर माटे फालव्यू। आउपरांत माची मारों माटे 20,000 करोड तो पशुपालकों माटे पन 20,000 करोड रुपया फालव्या चें। किसान के लिए ग्राउंड लेवल में स्टोरेज हो, लॉजिस्टिक्स हो, कोल स्टोरेज हो, इन सब के लिए भी ध्यान देकर के ही इंफ्रस्ट्रक्चर बढ़ाने के लिए ही जादा दर पाइसा हम अलोट करें। कोरोना वाइरस नी माहमारी नो सामनो करी शकेते हेतू थी विश्व बैंके भारत माटे एक अबज डॉलर ना सामाजिक सुरक्षा पैकेज नी जाहरात करी छे। कोरोना वाइरस ना संक्रमी दर्दियों नी वत्ती संख्याने पहुचे वडवानी तैयारी होचे। बांद्रा कुरला कॉंप्लेक्स पासे सरकारी जमीन उपर बनी रहेली आ होस्पिटल थोडाज समयमा तैयार थाई जेसे। जिनी अंदर 1000 बैड औने ओक्सीजन सप्लाई नी व्यवस्था पन हसे। आ होस्पिटल मा इस दर्दियों नी सारवार ससे जमने आईसीओ नी जरू नहीं होई अथवा जमनामा कोवीड-19 ना संपुन लक्षण नहीं होई। हाल एंसीटका दर्दियों आज स्रेणी माँ चेहूं केहवाम आविरोव छे। मुंबई मां युद्धन दोरने आ प्रकारे होस्पिटल नू निर्मान पहला क्यारे नती थाई। 2008 मांती अर्दा बैड साथ ये ओक्सीजन नी व्यवस्था पन हसे। अर्दाज मांते अलग एटेज टॉलेट साशे। डॉक्टर्ज मांते पन अलग व्यवस्था आशे। अनि टेस्टिंग लेब पन हसे औने स्टोरेज नी सुवीधा पन। बांदरा कुरला कॉंप्लेक्स नी जैमाज गोरे गावना नेसको एक्सिबिजन सेंटर मां एक होस्पिटल बनावाई रही छे। आवाँ पन एक हजार बैड हसे। अबेज इग्याओ सिवाए महालक्समी रेसकोर्स नेहरू साइनस सेंटर अने महीम नेचर पार्क मां पनावी होस्पिटलो बनावा मावी रही छे। जियां एक साथे हजारो कोवीड नेंटिन ना दर्दियोनी सारवार थाई सक्से। एक्जिबिशन ग्राउंड मां सुविधा छे। कदाचा में बीकेसी ना सेंटर मां बेट्सनी संख्या बेगणी करवा चेही रहा छे। अनिया किटलीक जग्याए पन आवा सेंटर बनावी छो। ऐसी टेका केस को इलक्षन वगण ना छे। इटला माटे आप्रकानी सुविधा वधारी रहा छे। मुंबई मां हालत केटली घंबिर छे एनों अंदा जो सरकार नी तैयारियों पर्थी लगावी शकाई छे। मुंबई नगर निगम अत्यार सुधी 50,000 बैड्स नी वेवस्था करी चुक्यू छे। अने आसंख्या 35,000 सुधी लई जवानी योजना छे। आना माटे विसाड मैदानों अने स्टेडियम सिवाई BMC स्कूलों, होटेलों अने लोज मापन आईसोलेशन बैड तैयार थही रहा छे। बिजी बाजू स्पेश्यल कोवीड होस्पिटलों अने प्राइवेट होस्पिटलों मां 3000 ICU बैड तैयार छे। जिने 4750 करवानी योजना छे। आ तैयार यो ओची ना पड़े ते माटे महाराष्ट सरकारे केंद्र सरकार पासे थी आर्मी, नेवी अने रेलवेज ये भी सरकारी होस्पिटलों नी स्वास्ते सुईदाव मड़ी रहे तेनी पन माग करी छे। एक तरफ महाराष्ट सरकार मुंबई के खुले मैदानों पर स्टेडियमस में इस सरकार की बड़ी-बड़ी COVID-19 हॉस्पिटल्स बना रही हैं, जो आकडे मुंबई में बढ़ रहे हैं, उसको मंदे नजर रखते हुए, जहां पे हजारों लोगों का एक साथ उप्चार हो स कुछ दिनों में उनको वापस लाया जाएगा, उनमें से 1900 सिर्फ अकेली मुंबई में आएंगे, वो जब आएंगे तो उनकी स्रीनिंग करने के लिए, टेस्टिंग करने के लिए, अगर वो पॉजिटिव आते हैं, तो उनको उपचार करने के लिए भी जगा होना जरूरी है, और उसी लिए करीब 88 प्राइवेट होटेल्स जो हैं, वो अब महाराष्ट सरकार ने अपने कबजे में लिए हैं, और उनको 35,000 आईसोलेशन वाड्स में कनवर्ट किया गया है, और यहाँ पे उनका स्रीनि होगा, टेस्टिंग होगा, और ज़रूरत पड़े तो उनके खुटी पड़वानों डर पणवती रहो छे, एवो हमा जुवानू रहसे के होस्पिटलों नी संख्या वतारीने मुंबई आवनार दिवोसो मा आज जंग के वरीते लड़ेशे समचार मा विराम बात जोएशूं पहली भार लोगडाउन जाहेर थाओ, त्यारे लोको आख खतरनाक वायरस थी बचवा घरमा गोंधाई रहा, पन हजारों मजुरों रस्ता पर आवी गया ते ओभूख अने तरस वच्चे सैंकडों किलोमीटर पोताना वतन जवा पगपाडा निकली पड़े आखरे शूं वीतियू तेमना पर ते जानवानों परायतना करयो बीबीसी समवादाता सल्मान राविये न साधन न रूपिया, त्यां सुधी के किटलाकना पगमा चपल पड़ नहीं सल्माने जरे अंबाला थी मध्यप्रदेश जटा एक परिवार ने मलीने तर्मी तकलीफ ने समझवानों परायतना करयो त्यारे शूं सत्यसा में आपि तेज हुई है यह वो शक्स हैं, अमबाले से चले और अब मैं बताओं कि अमबाले से चलकर यह दिल्ली पार होते हुए इनको यह तीसरा दिन है जब यह फरीदाबाद क्रॉस करके अब यह हरियाना में पहुँचे हुए है और इत्फाक ऐसा है कि मेरी मुलाकात इन से यहां हो गई है मध्यप्रदेश के चतरपूर के रहने वाले यह लोग हैं, अमबाले से चले हैं कई दिन हो गए इन्हें सडक पर और अभी तक यह हरियाना ही पहुँच पाए हैं आपके चपल टूट गी है तो एक काम कीशाब मेरा वाला आएगा पहन के देखिए यह आएगा तो आप पहने के हैं यह पहन लो का का रस्ता बहुत दूर में तो इन्दजाम कर लूंगा अपना प्रेंव के देखो आता है क्या पार क्यूं नहीं करना हैं वाले हैं पुलिस वाले आगए हैं आभी रोक रहें जाने से आगे पूरी फोर्स बनाने पड़ेगी ता अगर जादा भीड हो जाती है तो पूर्स इनको ले कर जाना परता है तो यह तो जो क्राइम है और इसमें अंतर होता है इनको बया से लेकर जा रहे हैं लेकि यह हमारी जवाब जा रही है पुलिस वालों से अब उनके रहने के इंतिजाम यहां पे कर रहे हैं और आटो से उनको बठाकर लाया गया है अब यह परिवार यहां आया है बच्चे कमसकम सड़क की धूल फांगने से यह बच जाएंगे यह थोड़ा सा छोड़ा सा प्रयास किया हम लोगों ने के पुलिस पाने तक का बच्चों को विस्कीट पानी दूद जो भी चाहिए वह उतलब कराया जा रहा है हमारी स्राय सांस्ता की तरफ से और जितनी मदद कर सकते हैं उतनी मदद कर रहे हैं अभी फिलाल तो यह परिवार तक अब राहत पहुंची है बहुत बहुत शुक्रिया हर्यान पहली बार ऐसे किलकारी मार देए और अपने घुटनों के बल गर्मी का टाइम है यह पब्लिक परेशान हो रही है अब इनका कर रहे हैं दीरे-दीरे करके इनके विवस्ता करेंगे दीरे-दीरे लेकिन यह अपने घरों तक पहुंचेंगे जी आमें तो पूरी उमीद है साव इनके चेहरे बता रहे हैं कि कितना इत्मिनान यह महसूस कर रहे हैं चोटा बच्चा है गोग में पंखे की हवा मुझे लगता है कि नौ दिनों के बाद इनको मिली है इस चिलचिलादी धूप में बच्चों ने खेलना शुरू कर दिया है यहाँ पर विदेशमा फसा 30,000 भारतियों ने भारत लावानू आयो जन छे खाड़ी देश माथी आश्रे साड़ा त्रोंड लाक लोकोए भारत परत फरवानी इच्छा दर्शावी छे जो ये बीबीसी समवादाता फैजल मुहमद अली नो आ रिपोर्ट लामबा लोकडाउन बाद खाड़ी देशों ना एरपोर्ट पर थोड़ी हल चल चुवा मड़ी रही छे निव वर्शिय तिरिस सिमा तिमना वहुदिक्रा साथे कोची जे रहा छे परत्फणारा लोकों मां गर्भवती महिलाओ, रोगियों, रुद्धों अने मुसिबत मां फसायला कामदारों ने प्राथमिक्ता अपाई रही छे पाच्छा अफवा माटे पहला नजीक ना दुतावास मां रजिस्ट्रेशन करावू जरूरी छे जोके महिनाओ थी, हजारो किलोमीटर दूर फसायला लोको गभरायला छे कुवेत ना एक केंप मां रहती आत्राण महिलाओ, उतानी व्यथा वर्णावता रडवा लागे छे लोको ना रहवा माटे स्थानिक देशों नी सरकारोए, स्कूल, वीला अने अन्यस्थळोए व्यवस्था करी छे जोके जेमनी नौकरी छुटी गई छे, जेमना वीजा एकस्पाइड थे गया छे, अथवाचे ओफरवा गया हता अने लोकडाउन ने कारणे फसाय गया तेमनी संख्या गणी बधारे छे लोको रस्ता पर रहवा माटे मजबूर छे अबुधाबी नी एक पेट्रोलियम कंपनी मा काम करवा अवेला पंदर सो जिटला मजबूर फसाय गया छे जिमाथी एक ना मौत बाद अन्यों मा भारे रोशनी लागनी छे अब बीमारी को जाए और आपको सुचता नहीं है मोधी जी आप जो है हम लोग का फलाइट नहीं देते हैं इसलिए ज्यादा से ज्यादा वरकर लोग का फलाइट दीजिए ताक यहाँ से हम लोग सही सुरपशीत अपने घर को पहुच जाए कुवेत ना एक केंप मा रहता लोग को पासपोर्ट खोवाई जवा थी स्पोंसर द्वारा पासपोर्ट पाछो न कराता अथवा वीजा एक्सपायर थाई जवा थी पर अतना फरिशक्या अमा थी मोटा भागना लोको पासे टिकिट खरीदवाना रूपया न थी भारत जथी फ्लाइट्स चालू थाई गई शे जोके वाईरस ना संक्रमन नो फेलावो रोकवानो पड़कार पंशे कोरोना नेगेटिव होए एवाज लोकोंने हवाई मुसाफरी नी परवान गीशे पाचाव्या बाद मुसाफरों चाउध दिवस माटे क्वारंटीन मा पन जहू पड़शे जोके हाल माच केरण पहुंचेला बे लोकोंनो कोरोना टेस्ट बे दिवस पाहलाज पॉजिटिवाव्यो छे लई एक विराम यमन मा प्रस्री रहेली कोरोना महामारी ने लईने यूएन नी चेतवनी संक्रमणना जोखम थी ब्रुद्धोने बचावा माटेनों नवो कीमियो रोकाई एक विराम माटे मलिये थोड़ीजबार माँ विराम बात फरी एक वार आपनू स्फागत बीबीसी समाचार माँ चीन ने अमेरिकाना संबंधों वनसी रहा छे अमेरिकी सेनेटे शिंजी आंग मा मानवादी कारना भंग बदल सजाना बिलने पास करियू सेनेटे ट्रंप प्रसाशन ने चीनी अधिकारियों पर प्रतिबंध लादवा विननती करी जमनू कहवू छे के प्रसिक्षन शिबीरों माँ 10 लाख वीगर मुस्लिमों ने अटकायत मा रखाया छे चीने शिंजी आंग मां कोई पन खोटी कारेवाही ने नकारी छे अमेरिका मा वैग्नानी कोई कोरोना वाइरस सामे रक्षन आपफा माटे प्रायोगीक रसी ना अजमाय अशनी प्रगतिनी जान करी छे यूके मा ओक्सफर्ड युनिवर्सिटी ए बनावेली एंटी कोविड-19 रसी जयरे छो बांदराओने अपाई त्यारे तेमने एंटी बॉडिस विक्सित करया आने तेमने निमोनिया नथी थयो आ अध्ययन नी समिक्षा नथी थयी वैजनानी को ए चेतवनी आपी के आफ्रीकाना लगभग एक अबज लोकोंने रोकचाडाना प्रथम वर्ष माज कोरोना वाईरस नो चेप लागी शके छे परन्तु वर्ल्ड हेल्थ ओर्गिनाईजेशन विचारे छे के अमेरिकाने यूरोप करता वधू लोको तेना थी बची शक्षे कारण के घणा आफ्रीकन युवान छे यूक्रेन मा सरोगसी थी जनमेला ओच्छा माउचा 35 नवजात बाड़कोंने कोरोना वाईरस प्रतिबंधोंने कारणे तेमना माता पीता पासे नथी मोकलवा माव्या यूक्रेनी सरहदो बंद छे जनकारणे विश्व भरमाथी जैवीक माता पीता आ बाड़कों सुधी पहुँची शके तेम नथी अने हावे वात युद्ध ग्रस्त यमननी जियां कोविड-19 ने दस्तक दीदी छे जोके संयुक्त रास्ट्रोय चेतवनी उच्चारी छे के यमन माँ वाईरस भेदी रीते फैलाई रहो छे ग्रोह युद्ध ने कारणे यमननी आरोग्य व्यवस्ता पहले थीज कथड़े लीचे त्यार बीबीसी ए सनानी ए हॉस्पिटल नी मुलाकात लिदीजे पहले थीज खुब ओचा संसा दनों साथे काम करी रही हती जो ये यमनन निस्तिती परा रिपोर्ट यमनना लोकोंने हवे बंदूकनों डर न थी तो युद्ध, पूख आने कॉलेरा साथे जीवता शिखी गया चे जो के हवे अहीं कोरोना महमारी नू जो खमपण एकलो जुचे यमनन मां कोविद-19 नो पहलो केस 10 एप्रिल ना रोज नोंधायो हतो अहीं युद्धने कारणे मूटा भागनी आरोग्य व्यवसा भांगी पड़ी छे इवा मां समक्रदेश मां संक्रमित केसों नी संख्या वद्ता भायनों मां हौल छे असनानी सौथी आधूनीक एवी कुवेथ होस्पिटल छे कोविद-19 ना दर्दियोंनी सारवार थशे बीबीसी ने आ होस्पिटल मां जवानी परवान गी मड़ी आ होस्पिटल मुखे सेंटर छे जे यां कोरोना वाइरस ना दर्दियोंनी सारवार थशे जोहीं केसों वद्या तोशों अमारी पसे पूर्ता बैट छे अजी पहला सोड़च दर्दी अमारे त्याव्या छे पन त्यार बाद अमारे लोकोंने दुर करवा पर शे यमननी त्रोण करोडनी वस्ती मां देश भनी होस्पिटलों मां मांतर बस सो वेंटी लेटर्स छे देश ना उत्तरभाग मां होती चड़वर चाली रही शे अही मातर बै केसों नी जहरात कराई शे जारे सना मां एक नू मौत थाओ छे जोके अमारा सुत्रों जनावे छे के ही धार्या करता परिस्थिती वधारे विकड़ छे स्थ्रानी प्रशाषा ने करोना वाइरस ना रिपोर्टिंग उपर प्रतिबंद लगावी दितो शे अने आ प्रकार ना विडियो सोशिल मीडिया उपर वाइरल थाई रहा शे आम छता देश मां महामारी थी पार पाडवा माटे जूज नकर पगला लेवाई रहा शे सनाना नजिकना विस्तारों मां मजजिदो औने बजार बंद शे आम छता आहीं मोटी संख्या मां लोको फड़ता जोवा माड़े शे आहीं आ कारिंटीन सेंटर मां आरोगे कर्मचारियों टांचा साधनों वड़े कोरोणा महामारी नों सामनों खरवानी तयारी करी रहा शे आहीं पांच मार छे जिमा थी एकनों उप्योग थाई शक्याम छे अमरी पासे पीपीई औने जन्तू नाशकों नी कमी छे अहीं 10 लोको एक बातरूम नों प्योग करे शे अने 20 लोको एक रूम मा रहवू पड़े शे पहला थीश मानिवी आफ़तनों सामनों करी रहेला आ देश मां घणू करवानू बाकी शे अहीं ना लोको कूपोशिच शे अहीं वर्षोती कॉलेरा अने डायरी आये भढ़ो लिधो शे अंदाजे 2 करोड 40 लाख लोको अहीं मानवी ये सहाय उपर निर्भड शे जे साओधी समर्थित सरकार नी नाका बंधीने कारणे बाधिच शे तो अमेरिका एपन 70 मिलियन डॉलर नी सहाय अटकावी देथी शे युद्ध विरामनी अनेक अपिल छता यमन मा लडाई चालू छे कोरोना महामारी आवी पड़ता यमन ना लोकोई हवे कई किटलाए पड़कारो जिल्वाना छे महामारी ने कारणे पश्चिमना देशों मा व्रुद्धोनी संभाल रागता क्यार होम सौथी वधारे प्रभावी चे अनेक देश एभी व्यवस्थानी शोध मा छे जमातेमना वरिस्थ नागरीकोंने तमाम प्रकारनी सुविधातों मलीज रहे परन्तु डच केर होम नी वाद करिये अहीं एक नवतर प्रयोक कराई रहो छे चमातेमने काचनी कैबिन नी व्यवस्था करी छे खतरना केवा कोरोना वाइरस थी घरडा लोकोंने बचावा माटे बनावायलू आ खास प्रकारनों सरक्षन कवच आसा रक्षन कवचे ठड़ लोकडाउन नी वच्चे परिवारना मिलननू द्रश्य कैंक आउस सरस देखातू हतू आपने बद्दा जेरी ते एक बिजाने मड़ी रहा छिए ए अन्य माटे समझ वो मुश्केल छे आपनी मूटा बागनी जनता माटे वाट्सेप कॉलिंग के जूम समझ वा गरूछे ते ओ आइपेड नी स्क्रीन सामें एवी ते जुए के चाने ते ओ कोई वीडियो के फिल्म निहारता होई तेमनी ख्याल ना आवेके आत्यारेच चाली रहूछे परन्तु आहीं तो तमने आखे आखु द्रश्य आर पार जोवा मडे तो मारा माटे मने खरेखा जोवा जे रिते ते ओ हलन चलन करे तेमनों शरीर काम करे अनने तेमनी बॉडी लैंग्विज जे अदबुच छे शरुआतमा ए अगुरुआतू जेती तेमनों परिवार श्रीमती स्टूप ने ए समझावानों प्रयास करी रहो हतो के आह वे सामान्य स्थिती छे पन तेओ असमन जस्मा हता तेमने नह तो समझातू के तेओ शा माटे मना परिवार ने नथी मड़ी शकता परंतू तेमना परिवारे ए बाहेंदरी आपी के तमाम लोको दोड मिटर नों अंतर जाडवी राखे अने हावे तमे जोई शको छो के तेओ ने आफ़ावी गव छे कोई व्यक्ती जो खम्मा ना मुकाती विवस्थाने कारणे हावे परिवार आरीते मड़ी शके छे परंतू एक एवी महिला कि जेवनी उमर 85 वर्ष नी छे अने जैमने डिमेंशिया रूग लागू छे तेओ हाल माज तेमना पतीने गुमावी चुक्या छे आने पोते एक नर्सिंग हॉम मा लोगडाउन ना 28 वाड़िया पहला ज रहवा आव्या तेमने हवे समझाव वो अगुरू छे हुँ खोश छो के हुँ तेमने जोई शकी आएक अलग दुनिया छे मारा माटे हुँ हमेशा खोब खोश रहती पर्ण हवे थोड़ी ओची खोश रहूं छु लागे छे किया काचनू घर तेमना माटे आ महामारीना समयमा परिवार जनोंने मलवा माटे नू योग्य समाधान छे चे बतावे छे कि तेमना स्वजनो तेमने भूली नथी गया पीएम मोधी आत्मा निर्भर बनवानी वाद करी ते विश्वपर बीबीसी कार्टूनिस्ट केर्तिशनी कलम है आज नो व्यंग बीबीसी समाचार मा आज माट बसाटलू त्सोमवारे फरी मलिश्ववाद समय झाल झाल झाल